ओम श्री गणेशाय नमः। My dear friends, तो आज हम एक नो कॉन्टैक्ट पे लव टैरो रीडिंग लेके आए हैं जो कि होगी बिल्कुल different and unique for the new week, जिसमें हम देखेंगे कि आपके पार्टनर और आपकी एनर्जीज, उनके लव मैसेजेस एंड then हम आप उनके डिवाइन गाइडेंस निकालेंगे। ठीक है, सो ये होगा हमारी इस रीडिंग का मेन एजेंडा। बट उससे पहले I hope कि आप सब बहुत अच्छा कर रहे होगे और अपनी लाइफ में बहुत अच्छे होगे। ठीक है, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लोग अच्छा कर रहे हो लाइफ में। सो, इस रीडिंग में आप इसे सन एंड मून साइन या फिर अपनी नाम राशि से भी देख सकते हैं, जिससे भी आपको ज़्यादा रेजोनेट करे। दूसरा, अगर आप मेरे चैनल पे आज पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस रीडिंग को अगर आप पसंद करते हैं और पहले भी आप लोग मेरी रीडिंग्स पसंद करते आए हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक ज़रूर करा करें। एक तो वो रीडिंग्स आप जितनी ज़्यादा लाइक करेंगे तो उससे मुझे मिलता तो कुछ नहीं है, बट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो रीडिंग्स पहुंचती हैं। सो, जिसको भी हेल्प चाहिए या जिसको भी ज़रूरत हो, ये रीडिंग्स उन लोगों तक पहुंचती हैं। बस लाइक से एक यही फ़र्क होता है कि वो रीडिंग को बूस्ट मिलता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उन्हें देख पाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सो अब हम जल्दी से अपनी रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ऑल राइट, सो leo यानी कि सिंह राशि, आइए देखते हैं फ्रेंड्स कि क्या है आपकी इस सिचुएशन में आपके सबसे पहले आपकी क्या है energy in this no contact. So हम स्टार्ट करेंगे आपकी एनर्जी से। किंग ऑफ अर्थ, दो कार्ड्स आए, हम दोनों लेंगे। The Hermit, Page of Cup, Page of Air and Five of Air. Hmm देखिए, मुझे जो दिख रहा है कि आप इस रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी चाहते हैं leo. आपको चाहिए कि हम दोनों एक दूसरे को समझें, एक दूसरे को जानें, और अगर ये नो कांटेक्ट और लंबा हुआ तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगी। आप अपने आप को समय देते हैं, आप बार बार चीज़ों को समझते हैं, जानते हैं, अकेले बैठ के शायद बहुत ज़्यादा एनालाइज करते हैं कि वो कौन कौन सी गलतियां हैं जो मुझसे हुई, उससे हुई, और कहीं ना कहीं ये बात अब आपको बहुत स्ट्रांगली रियलाइज़ हो गई है कि आपने भी कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें करी हैं, जैसे कि जैसे टिट फॉर टैट करना, उन्होंने कुछ करा फिर आपने कहा अच्छा तुमने ये किया तो मैं भी ये कर देता हूँ, या फिर ऐसे करना कि कुछ इस तरह का आपकी तरफ से भी एक रहा है और उसका अब आपको भी रियलाइजेशन हो रहा है कि देखो, अगर हम एक दूसरे को झुकाने में या एक दूसरे को दबाने में ही लगे रहेंगे तो उसमें हमारा ही नुकसान है और किसी का नुकसान हो या ना हो हमारा ज़रूर है। सो ये सारी चीज़ें, ये सारी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आने लगी हैं और एक दूसरे को झुकाकर हमने कुछ पाया नहीं, उल्टा हमने एक दूसरे को ही खो दिया। इस चीज़ की आपको बहुत ज़बरदस्त क्लैरिटी आई है जो कि मुझे बहुत सही दिख रहा है। और आप इन चीज़ों को बैठ के सोचते हैं और इन चीज़ों को बैठ के अब एनालाइज करते हैं। सो, अगले एक हफ्ते अगर मैं कहूँ तो आपकी जो एनर्जीज़ हैं वो इन्हीं चीज़ों में रहेगी। आप यही सब बातें सोचेंगे बार बार कि कहाँ पर किसकी गलती ज़्यादा हुई, किसने क्या किया, अगर मैं ऐसा ना करती तो ऐसा होता, ऐसा करता तो वैसा होता, ऐसे सी सोचों में आप दिख रहे हैं leo. अब leo मैं देखती हूँ क्या आपके पार्टनर सोच रहे हैं इस नो कॉन्टैक्ट में। सो नो कॉन्टैक्ट में पार्टनर की क्या एनर्जीज हैं वो देखते हैं। Eight of cups, four of cups, the Empress and five of swords. यही सेम कार्ड आपके में भी आया और यही सेम कार्ड उनके में भी आ गया। देखिए, पार्टनर को ये लगता है कि जितना इस रिलेशनशिप में ग्रोथ थी, अबंडेंस थी, एक दूसरे के लिए खुशियाँ थी, एक दूसरे के साथ से जो हम दोनों ने मैजिक क्रिएट किया था, अब क्योंकि हम दोनों ने एक दूसरे को इतना let down feel कराया है, आपने भी किया और उन्होंने भी किया, ये दोनों ने किया, और उसकी वजह से हो ये गया कि कहीं ना कहीं आपका पर्सन अब अपने आप को बहुत ज़्यादा डिटैच फील करता है। आपका पर्सन चाहकर भी आपको लव और वो सब नहीं दिखाना चाहता। अगले एक हफ्ते में वो पूरी तरह से ये कोशिश करेंगे किसी तरह वो इस रिलेशनशिप से दूर हो जाएं, अपने आप को कहीं ना कहीं डिटैच कर लें। अगर मैं डिटैच नहीं करूँगा तो मेरी मन की जो उदासी है वो ख़त्म नहीं होगी। बेसिकली आपका पार्टनर बहुत सैड है, आपके पार्टनर को अंदर से दुख होता है, उसकी एनर्जीज जो हैं वो बहुत सैडनेस से भरी हैं और इसीलिए वो सोचता है कि अगर मैं इसी तरह सैड रहा तो मैं अपनी लाइफ ख़राब कर दूंगा। सो बेटर ये है कि मैं अपने आप को इमोशनली वनरेबल ना बनाऊं और इस पूरी सिचुएशन से अपने आप को दूर रखूं। ठीक है। सो अगले एक हफ्ते उनकी यही एनर्जीज रहेंगी और वो अपने आप को पूरी तरह से डिटैच करने की कोशिश करेंगे, आपसे भी, आपके रिलेशनशिप से, और ख़ुद को संभालने के लिए उन्हें यही सबसे इजी वे लग, वे आउट लगता है।
ठीक है, आइए देखते हैं कि उनके लव मैसेजेस क्या हैं, उनकी एब्सेंस में जिनसे आप प्यार करते हैं वो आपको क्या कहना चाहते हैं। You are my home, मुझे आप दोनों मैरिड लगते हैं अगर होम बोल रहे हैं, या फिर बहुत लंबा रिलेशनशिप है जिसमें आप एक दूसरे को नहीं खोना चाहते, और आपका पार्टनर तो specially. And you sound very sexy on the phone, ये तो अब आपको पता होगा आप लोगों की किस तरीके की बातचीत होती है। और सिंक में मैसेजेस लग रहे हैं अगर आप ध्यान से देखें, थ्री एंड फोर। सो आपके पार्टनर आपको जेन्युइनली मिस तो कर रहे हैं, तभी घर दिख रहा है उन्हें, लेकिन क्योंकि वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं चीज़ों में, तो इसलिए वो अपने आप को अब डिटैच करना शुरू कर रहे हैं। ठीक है, सो ये है आपकी रीडिंग। अब हम देखते हैं डिवाइन गाइडेंस। तो क्या है डिवाइन गाइडेंस leo राशि के लिए, क्या करना चाहिए leo राशि को, leo राशि को क्या करना चाहिए। बेस चक्रा, बेस चक्रा जो होता है वो है, सो ये चक्रा कहीं ना कहीं जैसे हमारे स्पाइन जो होती है, हमारी जो रीढ़ की हड्डी होती है, बिल्कुल उसके नीचे होती है, और ये कहीं ना कहीं हमें फाउंडेशन देती है। जैसे हमारी रीढ़ की हड्डी हमारी पूरी बॉडी को फाउंडेशन पे खड़ा कर रखा है, उसी की वजह से आज हम बैठते हैं, उठते हैं, चलते हैं, सब काम करते हैं। इसी तरह आपको भी अपनी फाउंडेशन पे वर्क करना है। आपको ये देखना है कि वो कौन सी चीज़ें हैं, वो कौन से चैलेंजेस हैं जो आप फेस कर रहे हैं, जिनको आप अवॉइड कर सकते हैं, जिनको आप अच्छे से फेस कर सकते हैं। सो वो चीज़ों पे आपको अपने काम करने की ज़रूरत है Leo. And conflict and defeat का कार्ड है, तो पाँच नंबर का कार्ड है जो कि बदलाव का है। देखिए, कॉन्फ्लिक्ट होना एक अलग चीज़ है कि मेरा झगड़ा हुआ, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट में मैं ये सोचूं कि अरे मैं तो हार गया, वो वाली फीलिंग से ना अब आपको बाहर निकलना होगा। अगर आप लोग हार जीत में लगे रहेंगे तो आप रिश्ते को हार देंगे। कहते हैं ना कि जो लोग हार और जीत में लगे रहते हैं अक्सर वो रिश्ते को ही हार जाते हैं। सो ये चीज़ आपको समझनी होगी कि मैं कहीं सामने वाले को बहस में या इन चीज़ों में हराने के चक्कर में या अपना पॉइंट प्रूव करने के चक्कर में उसको ही ना हार दूँ। तो ये वाली बातें, ये बहुत बड़ों ने जो बातें कही हैं ना, ये ऐसी बातें नहीं हैं। सो उस बहस को, उस झगड़े को हार जाना ही बेटर है जिसमें हम सामने वाले को ही खो दें हमेशा के लिए। सो इन चीज़ों को थोड़ा सा देखें कि आपका बेस क्या है, आपका कॉन्फ्लिक्ट क्या है, आप किन चीज़ों पे ध्यान दे सकते हैं, चैलेंजेस को कैसे फेस कर सकते हैं। सो leo, ये है आपकी नो कॉन्टैक्ट की रीडिंग एंड I hope आपको बहुत क्लैरिटी मिली हो फ्रेंड्स। ऐसा है तो प्लीज़ रीडिंग को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली रीडिंग में मैं आपसे मिलूंगी। बाकी पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। So bye for now.